ANNAPURNA UPANISHAD प्रस्तुतकर्ता Svayam Prakash Sharma, चौथा भाग। चौथे भाग में उपनिषद के चौथे अध्याय के पहले पैंतालीस श्लोक हैं। Nigadha और Ribhu शरीर और बिना शरीर की मुक्ति के बारे चर्चा करते हैं। उपनिषद Nigadha Ribhu से पूछता है, आदरणीय, क्या जीवन मुक्त व्यक्ति में आकाश में उड़ने जैसी विशेष शक्तियां होती हैं? लेकिन हे महान ऋषि, ये विशेष शक्तियां तो पूर्णता प्राप्त व्यक्ति में नहीं होती, जिसका वर्णन आपने पहले किया है। Ribhu ने उत्तर दिया, Nigadha, जो व्यक्ति आत्मा को जानता नहीं, जो व्यक्ति अभी भी बंधन में है, वही आकाश में उड़ने जैसी शक्तियों को प्राप्त करता है। ये शक्तियां वह विशेष पदार्थों द्वारा, विशेष मंत्रों द्वारा, निश्चित प्रकार के अभ्यास द्वारा तथा समय की शक्ति द्वारा प्राप्त करता है। लेकिन जो आत्मा को जानने वाला है वह इन सब से कोई वास्ता नहीं रखता। वह जानता है कि ये सब तो अविद्या अज्ञानता की चीजें हैं। जो व्यक्ति अपनी आत्मा में संतुष्ट है वह अज्ञानता अविद्या की इन चीज़ों की कोई लालसा नहीं करता। इन चीज़ों का उसके लिए कोई आकर्षण नहीं होता। जगत में जो भी वस्तुएं मौजूद हैं उन सबको तो अविद्या अज्ञानता का सामान माना गया है। तो फिर हे महान योगी, जिस पूर्णता प्राप्त व्यक्ति ने अविद्या अज्ञानता को दूर कर दिया है, वह उसी अविद्या उसी अज्ञानता में फिर से क्यों छलांग लगाएगा? थोड़ी समझ वाला तथा भ्रांत जो भी व्यक्ति योग की शक्तियों के समूह की इच्छा करता है, वह उन शक्तियों को निश्चित अभ्यासों से प्राप्त कर लेता है, जो अभ्यास उन शक्तियों को प्राप्त करने में सहायक होते हैं। पदार्थ, मंत्र तथा कर्म, इन तीनों को सही समय पर लागू करने से योग की ये शक्तियां प्राप्त की जाती हैं। लेकिन ये सब शक्तियां व्यक्ति को भगवान की अवस्था तक उठा नहीं सकती, वे उसे भगवान का दर्जा दिला नहीं सकती। केवल कुछ इच्छाओं से प्रेरित होकर ही व्यक्ति चमत्कारी शक्तियों के लिए काम करता है। पूर्ण हुआ व्यक्ति तो कुछ मांगता नहीं, उसे तो कोई भी इच्छा होती ही नहीं। हे ऋषि, इस बात को अच्छी तरह जान लो कि जब सब इच्छाएं सूख जाती हैं तभी आत्मा को जीता जाता है। जिसने अपने मन को मार दिया है, ऐसा महान ऋषि कैसे चमत्कारी शक्तियों की इच्छा कर सकता है?
जीवन मुक्त व्यक्ति को कोई हैरानी नहीं होगी यदि सूर्य शीतल प्रकाश बिखेरने लगे, यदि चंद्रमा झुलसाती किरणें बरसाने लगे और यदि अग्नि की लपटें ऊपर की बजाय नीचे की ओर जलने लगे। सारा जगत तो उस परम वास्तविकता, उस परम सत्य पर सुपर इम्पोज्ड है, उसके ऊपर रखा हुआ है। उस सारे जगत को उस आधार के ऊपर रख, यह सारा जगत तो उस आधार के ऊपर रखा हुआ है। जिस प्रकार एक सांप एक रस्सी के ऊपर रखा जाता है, जिस प्रकार एक रस्सी को एक सांप समझा जाता है, इस प्रकार के ऊपर रखे हुए सुपर इम्पोज चमत्कारों के कारण कोई भी जिज्ञासा जगाई नहीं जा सकती। जो व्यक्ति उस सब कुछ को वास्तव में जान चुके हैं जो जानने योग्य है, जिस व्यक्ति ने सभी आसक्तियों को, जिस व्यक्ति ने सभी लगावों को छोड़ दिया है, जिसकी बुद्धि महान है, जिसकी हृदय की सारी गांठें काट दी गई हैं, वह व्यक्ति शरीर में रहते हुए भी अपने जीते जी ही मुक्त है। उस व्यक्ति का मन मर चुका है। जो व्यक्ति सुख और दुख से अप्रभावित रहता है और जिसे उसकी संभावना की स्थिति से कुछ भी झटक कर बाहर नहीं कर सकती, जिस प्रकार कोई श्वास एक शक्तिशाली पर्वत को बिल्कुल भी हिला नहीं सकते, उस व्यक्ति का मन तो मर चुका है जिसका मन खतरे में, संसाधनहीनता में, ऊर्जा में, उल्लास में, निरुत्साहता में या बड़ी खुशी में, जो इन सब में बिना प्रभावित हुए, बिना व्याकुल हुए एक जैसा ही रहता है। मन को दो तरीकों से नष्ट किया जाता है, एक निर्धारित निश्चित तरीके से और दूसरा अनिर्धारित अनिश्चित तरीके से। शरीर में रहते हुए मुक्त हुए व्यक्ति का मन निर्धारित निश्चित तरीके से नष्ट किया जाता है और बिना शरीर वाले मुक्त व्यक्ति का मन अनिर्धारित अनिश्चित तरीके से नष्ट किया जाता है। मन का मौजूद होना ही, मन का अस्तित्व ही दुख का कारण है और मन का विनाश खुशी को बढ़ावा देता है। इसलिए हे ऋषि, मौजूद मन को कमजोर करके इसका विनाश कर दो।
हे पाप ही Nigadha, इस बात को अच्छी तरह जान लो कि मन की प्रकृति तो वह मन मन की प्रकृति तो मूर्खता है। जब मन नष्ट हो जाता है तब व्यक्ति का सही सार जो मनहीनता है वह मनहीनता जीती जाती है। जीवन मुक्त व्यक्ति का मन तो मित्रता जैसी महान आवेगों से समृद्ध है, इसलिए इसका पुनर्जन्म कभी नहीं होता। हे Nigadha, शरीर वाले जीवन मुक्त के मन का यह विनाश तो निर्धारित तरीके से होता है और अशरीरी मुक्ति के साथ आता है मन का अनिश्चित विनाश। जो व्यक्ति बिना शरीर से मुक्त हो जाता है वह तो बिना भागों वाली आत्मा को प्राप्त करता है। उसका मन जो सभी उत्कृष्ट गुणों का निवास है, वह मन तो जैसे वह था उसे वैसे ही भंग कर दिया जाता है। अशरीर मुक्ति के उस परम पवित्र बिना दोष वाली अवस्था में, जो अवस्था मनहीनता द्वारा चिन्हित है, मन से उस अनिश्चित विनाश में, विनाश की स्थिति में कुछ भी तो बचा नहीं रहता, न गुण, न उसकी गैर मौजूदगी, न वैभव, न उसकी गैर मौजूदगी। जगत का तो कुछ भी बचा नहीं रह जाता, न सूर्य उदय, न सूर्य अस्त, न खुशी की भावना, न क्रोध की भावना, न प्रकाश, न अंधकार, न सांझ, न दिन, न रात, न जीव, न गैर जीव, न अस्तित्व, न अनस्तित्व और ना ही केंद्रीयता। यह अशरीरी मुक्ति की अवस्था को दर्शाते हैं, उसे चिन्हित करते हैं। वह विशाल खुली लंबी चौड़ी अवस्था तो उन लोगों की होती है जिन्हें बिना शरीर के मुक्त मुक्ति मिल गई है, जो सांसारिक जीवन की बुद्धि और धूमधाम से परे जा चुके हैं। उनकी स्थिति तो आकाश जैसी है, जो आकाश हवाओं का ठिकाना है, जो आकाश हवाओं का निवास है। वे महान जीवन मुक्त जिनके शरीर ईथर या व्योम हैं, वे लोग अशरीरी मुक्ति की अवस्था में बिना शरीर वाले हो जाते हैं। उनके सभी कष्टों का उपचार होकर अंत हो जाता है। वे अब भौतिक बन जाते हैं, पूरी तरह शांत, आनंद से पूरी तरह स्थिर हुए, रजस और तमस से परे, इस अवस्था में उनके मन का जो कुछ भी बचा कुचा है वह बचा कुचा भी भंग हो जाता है। हे महान ऋषि, अपने मन को सभी छिपे अव्यक्त आवेगों से छुटा छुटकारा दिलाओ। अपने मन को जोर जबरदस्ती से एकाग्र करो और सभी मानसिक निर्माणों को निर्माणों से परे चले जाओ। वह सदा स्वयं चमकता हुआ प्रकाश सारी दुनिया को रोशन करता हुआ अकेला ही इस संसार का साक्षी है। यह तो समस्त की आत्मा है, यह तो वह शुद्ध एक ब्रह्म है। इकट्ठी की गई घनी बुद्धि के रूप में यह सब जीवों का आधार है। वह अद्वैत ब्रह्म जो सत्य ज्ञान और आनंद आनंद द्वारा चित्रित है, वह ब्रह्म तो सारे ज्ञान का विषय है। इस अनुभूति, इस एहसास के साथ कि मैं वो एक ब्रह्म हूं, ऋषि अपना कर्तव्य पूरा करता है। वह ब्रह्म तो समस्त का आधार है, वह अद्वैत है, वह परम है, वह शाश्वत है, वह सच्चित आनंद का सारभूत है। वह शब्दों और मन की वह शब्दों और मन की सीमा से भी कहीं परे है। वहां सूर्य और चंद्रमा के रूप चमकते नहीं, वहां हवाएं चलती नहीं और वहां कोई भी अन्य देव नहीं होते। वहां यह देव अकेला ही अस्तित्व या जीव के रूप में चमकता है, अपने आप में ही शुद्ध, रजस से मुक्त। हृदय की सारी गांठें टूट जाती हैं और सभी शंकाएं काट दी जाती हैं। व्यक्ति की सभी गतिविधियां कम हो जाती हैं जब वह भगवान, जो दोनों यहाँ है और वहाँ है, जब वह भगवान दिख जाता है। जीव के भीतर दो पक्षी एक साथ निवास करते हैं, एक जीव है और दूसरा स्वामी है। इन दोनों में जीव तो कर्मों का फल खाता है, जबकि महान स्वामी नहीं।
अकेला साक्षी के रूप में बिना हिस्सा लिए महान स्वामी अपने आप ही चमकता है। माया द्वारा उन दोनों में फर्क या अंतर स्थापित किया जाता है। आत्मा उसके रूप से अलग है, क्योंकि आत्मा कभी कम नहीं होती। आत्मा सब वस्तुओं से अलग नहीं है। जैसे जैसे तर्क तथा सही ज्ञान से आत्मा की एकता स्थापित होती है और एक बार उस एकता को अच्छी तरह समझ लिया जाता है, तब उसके बाद व्यक्ति को कभी भी शोक या दुख नहीं होता और ना ही व्यक्ति कभी भी मोहित या भ्रमित होता है। यह सच्चा ज्ञान होने से कि मैं तो सारे जगत का, मैं तो ठोस सत्य का, मैं तो सारे ज्ञान का आधार हूं, ऋषि सब दुखों को दूर कर सकता है। वे व्यक्ति जिनके सारे दोष या जिनकी सारी खामियां कम हो गई हैं, उन्हें अपने ही शरीर में समस्त के सबके साक्षी, सबके साक्षी भगवान हैं, उन भगवान का उन्हें एहसास हो जाता है, जिसका सार वह स्वयं प्रकाशित जीव है, ना कि वे दूसरे जो माया द्वारा घिरे हुए हैं, उन्हें इसका एहसास नहीं होता। केवल अकेले उस एहसास, उस भगवान को जानते हुए बुद्धिमान ब्राह्मण ज्ञान का निर्माण करें। वे बहुत सारे शब्दों के समूह पर ही ना टिके रहें जो मौखिक थकान पैदा करते हैं। ब्रह्म के ज्ञान पर महारत हासिल करने के बाद व्यक्ति केवल बालक के समान जिए। ब्रह्म के ज्ञान तथा बालक के समान व्यवहार पर महारत प्राप्त करके व्यक्ति आत्मा को प्राप्त करता है। मौलिक शरीर को संसार की लता, संसार की बेल का बीज मानो, उसे इस शरीर बदलने वाले जीवन का बीज मानो, जिसके अपार अंकुर हैं, जो अच्छे भी हैं और बुरे भी हैं, जिसकी शक्तियां शरीर में अव्यक्त रूप से छिपी हुई हैं। इस शरीर का तो मन बीज है जो व्यक्ति की लालसाओं के अनुरूप है।
यह सक्रिय तथा मौन दोनों मनोदशाओं का स्थान है, दोनों मनोदशाओं का म्यान है। यह एक बक्सा है जिसमें दुख के रोगाणु हैं। मन के वृक्ष के दो बीज हैं, एक प्राणाधार श्वास की धड़कन और दूसरा हठी या जिद्दी कल्पना। जब प्राणाधार श्वास बेचैन संपर्कों से उत्तेजित होता है, तब मन एकदम संवेदनाओं या सेंसेशंस के समूह के रूप में बदल जाता है। वह सर्वव्यापी जागरूकता महत्वपूर्ण श्वासों की धड़कन से जगाई जाती है। वस्तुओं की जागरूकता को दबाना अधिक अच्छा है। महत्वपूर्ण श्वासों इत्यादि की धड़कन को दबाना कम हानिकारक है। मानसिक शांति के लिए योगी श्वास नियंत्रण द्वारा, ध्यान द्वारा, तर्क द्वारा तथा निर्धारित अभ्यासों द्वारा महत्वपूर्ण श्वासों को दबाता है। उस परम कारण को जानो जो परम कारण मानसिक मानसिक शांति का फल प्रदान करता है। उस परम कारण को जानो जो परम कारण मानसिक शांति का फल प्रदान करता है, और वह परम कारण है हर्षित आत्म संयम का बोध, जिसे श्वास नियंत्रण के रूप में जाना जाता है। हाँ, वह परम कारण है हर्षित आत्म संयम का बोध, जिसे श्वास नियंत्रण के रूप में जाना जाता है। इसके साथ ANNAPURNA UPANISHAD का चौथा भाग संपन्न हुआ। ओम शांति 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 ओम।